हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग दोस्तों। इस वीडियो में हम लोग Delhi police constable exam 2023 के 1 दिसंबर के फर्स्ट व सेकंड शिफ्ट में पूछे गए प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों क्वेश्चंस के लेवल की बात करें तो आज के दोनों शिफ्टों में कुछ क्वेश्चंस को छोड़कर बाकी क्वेश्चंस आपके मॉडरेट लेवल के थे। क्वेश्चंस काफ़ी घुमा के भी पूछे गए थे। तो चलिए दोस्तों, आज के फर्स्ट व सेकेंड शिफ्ट में पूछे गए प्रश्नों को सॉल्व करना हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन, छियासीवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है, ये पूछा गया। ध्यान देंगे दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में तीन से चार बार पूछा जा चुका है। छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में किया गया था और इसी के द्वारा मूल कर्तव्य में ग्यारहवां मूल कर्तव्य भी जोड़ा गया था, जो कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा दिलाना उनका उनके माता-पिता का कर्तव्य होगा, ये किया था दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया, छियासीवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है, आपके ऑप्शन में था शिक्षा से, वो करेक्ट आंसर गया था। फिर ध्यान देंगे दोस्तों, छियासीवां संविधान संशोधन 2002 के द्वारा ही आर्टिकल 21 ए जो कि मूल अधिकार के अंतर्गत आता है, इसमें दोस्तों ये प्रावधान किया गया है कि, कि राज्य 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करेगा। ये आपके ऑप्शन में था दोस्तों, तो करेक्ट आंसर ये बनेगा आपका, राज्य 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्रदान करेगा। तो कई सारे क्वेश्चन छियासीवें संविधान संशोधन से बनते हैं। हम लोग शुरू से ही भी बात करते चले हैं दोस्तों कि आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन मिलेंगे ही मिलेंगे। अगला क्वेश्चन, लंदन में हुए तीन गोलमेज सम्मेलन में किसने भाग लिया था, यानी कि जो तीनों गोलमेज सम्मेलन होते 1930, 1931, 1932 में कौन से दोस्तों भारत के थे जो कि तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिए थे। महात्मा गांधी ने केवल द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, ये भी ध्यान रखेंगे। कहाँ पे हुआ था, लंदन में। और जो तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने वाले थे दोस्तों वो तेज बहादुर सप्रू और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। अब यहाँ पे ऑप्शन क्लियर करता है दोस्तों, और आगे के लिए भी आप लोग प्रिपेयर रहेंगे कि जो दो व्यक्ति हैं तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिए थे। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक किससे संबंधित है, ये पूछा गया दोस्तों। मैं शुरू से ही बात करते चला हूँ कि आर्टिकल 1 से लेकर आर्टिकल 51 ए, जिसमें संघ एवं राज्य क्षेत्र, नागरिकता, मूल अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व और मौलिक कर्तव्य, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहेगा दोस्तों। यहाँ से पूरी तरह से प्रिपेयर रहना है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पाँच से छः बार डायरेक्टली पूछा गया है। छत्तीस से इक्यावन किससे संबंधित है, तो नीति निर्देशक तत्वों से, जो कि संविधान का भाग चार है। इसमें दोस्तों बहुत सारे आर्टिकल हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम में। थर्टी वन ए तीन से चार बार पूछा गया, फोर्टी फोर पूछा गया समान नागरिक संहिता से, फोर्टी भी पूछा गया, मैं बार बार बात कर रहा था, जो कि ग्राम पंचायतों के गठन से संबंधित है। फिफ्टी वन ए भी पूछा गया, यानी मूल कर्तव्य, मौलिक कर, मूल अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, नागरिकता और संघ एवं राज्य क्षेत्र, ये सारे आप में दोस्तों बार बार पूछे गए हैं। एक शिफ्ट में तीन से चार क्वेश्चन तक देखने को मिले हैं। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक किससे संबंधित है, नीति निर्देशक तत्वों से, यानी कि DPSP, direct principle of state policy से, जो कि संविधान का भाग चार है, ये भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन, The race of my life के लेखक कौन है? तो मिल्खा सिंह है। कौन है दोस्तों? मिल्खा सिंह है। ध्यान रखेंगे, जो लोग मिल्खा सिंह पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, जो कि आज के फर्स्ट व सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया। क्वेश्चन है, पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य से है? चौ कम से कम चार बार ये आपके एग्जाम में पूछा गया है। मैं बार बार बोलता रहा हूँ दोस्तों, पंचवर्षीय योजना होगा, योजना आयोग हो गया, उसके बाद में दोस्तों शास्त्रीय नृत्य एवं लोक नृत्य हो गए, प्रमुख वादक एवं वाद्य यंत्र हो गए, ये सारे टॉपिक्स भी आपके एग्जाम में बराबर, प्रमुख समाज सुधारक भी हो गया। यहाँ से रिपीटेड क्वेश्चंस मिलेंगे, क्योंकि बहुत कम क्वेश्चन ऐसे बनते हैं दोस्तों कि जो कि ज़्यादा हाईलाइटेड क्वेश्चन है आपके एग्जाम में बराबर देखने को मिलेंगे। इनको आप लोग दोस्तों अगर नोट डाउन कर लिए होते तो यहाँ से आप लोगों के क्वेश्चंस बिल्कुल ईजी ही मिलते चले जाते। पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य से? तो ये सितार से है। जो लोग सितार पे अपना आंसर टिक किए उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ये भी मूल अधिकार से है। आर्टिकल 14 पूछा गया है, ये दूसरी बार पूछा जा चुका है, समानता के अधिकार से संबंधित है, जो कि संविधान के अनुच्छेद 14 से 18 तक आता है। अब इसमें क्या है दोस्तों, आर्टिकल 14 में राज्य किसी भी व्यक्ति को कानून के समक्ष समानता या भारत के क्षेत्र में कानून के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा। इसका अर्थ ये होता है दोस्तों, जो ऑप्शन में दिया जाता है, कानून के समक्ष समानता या कानून के समान संरक्षण, जो आपके ऑप्शन में दिया जाए दोस्तों वो आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, आर्टिकल 17 जो कि अस्पृश्यता के अंत से संबंधित है। बार बार हम लोग इन सभी प्रश्नों को सॉल्व कर चुके हैं दोस्तों, इन पर बात भी कर चुके हैं। 17 संबंधित है अस्पृश्यता के अंत से। जो लोग अनुच्छेद 17 पे अपना आंसर टिक किए उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। 18 किससे संबंधित दोस्तों? उपाधियों के अंत से संबंधित है। प्रिपेयर रहेंगे, क्वेश्चन भी आगे पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन, 2023 में क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी किस देश ने की? सभी लोगों का सही गया होगा, भारत ने की। दोस्तों आप लोग जानते हैं फाइनल नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला गया, प्रथम मैच भी वहीं पे खेला गया था। टोटल 10 शहरों में 10 मैदानों पे ये क्रिकेट मैच खेला गया। 48 टोटल मैच इसमें खेले गए थे। रोहित शर्मा इंडिया टीम के कप्तान थे। सारी चीज़ ध्यान रखेंगे दोस्तों, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। उसके बाद फाइनल किन के बीच में हुआ आप लोग जानते ही हैं, इंडिया व ऑस्ट्रेलिया के बीच में। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि आज के फर्स्ट और सेकेंड शिफ्ट में पूछा गया। भांगड़ा, भांगड़ा और गिद्धा ये दोनों दोस्तों पंजाब राज्य के लोक नृत्य हैं। तो जो लोग पंजाब पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमालय से गंगा नदी के समानांतर कौन सी नदी बहती है? यमुना आपका करेक्ट आंसर होगा। जो लोग यमुना पे अपना आंसर टिक किए उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन जो कि आज पूछा गया, केंद्र और राज्यों के बीच विधायी संबंधों का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में? तो आर्टिकल 245 है। जो लोग इस ऑप्शन पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, 2 से 3 बार रिपीटेड भी हुआ है दोस्तों आज। सितारा देवी का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो ये कथक से है। कथक कहाँ का है? तो उत्तर भारत, विशेषकर उत्तर प्रदेश राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है। अगला क्वेश्चन भी इजी ही था दोस्तों, जो कि सभी लोगों का सही गया होगा।
क्रिकेट किस संस्था से संबंधित है? तो आईसीसी आप लोग जानते हैं दोस्तों, इंटरनेशनल क्रिकेट कंट्रोल, यानी कि दोस्तों आईसीसी से संबंधित है। जो लोग इस ऑप्शन पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, जो कि आज के दोनों शिफ्टों में पूछा गया। क्वेश्चन ये भी रिपीटेड आया हो दोस्तों, आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। हर्षसेन किसके दरबारी कवि थे? तो ये समुद्रगुप्त के थे। जो लोग समुद्रगुप्त पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ये भी नृत्य से ही रिलेटेड पूछा गया। भारत में आधुनिक नृत्य के पिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो उदय शंकर आपका करेक्ट आंसर होगा। जो लोग उदय शंकर पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, जो कि आज पूछा गया, क्रिकेट में पिच की लंबाई कितनी होती है? तो 22 गज या 20.12 मीटर होती है। अब ऑप्शन क्लियर करता है दोस्तों कि गज यानी कि यार्ड में दिया गया है या फिर मीटर में दिया गया है। अगला क्वेश्चन आर्टिकल 134 भी पूछा गया दोस्तों, यानी कि अनुच्छेद 134 किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद 134 ध्यान देंगे दोस्तों, आपराधिक मामले के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय का अपीलीय क्षेत्राधिकारी, ये आपका करेक्ट आंसर होगा। जो लोग इस पर अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन हाईलाइटेड है दोस्तों, आप लोग जानते हैं अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? तो मेरठ से हुआ था। जो लोग इस ऑप्शन पे अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये क्वेश्चन आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का सही गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 170 किससे संबंधित है? आर्टिकल से जिस दिन क्वेश्चन उठाए जाते हैं दोस्तों, लेकिन आज थोड़ा सा मॉडरेट लेवल के उठाए गए हैं जिन पर हम लोग चर्चा कम करते हैं, कम ध्यान देते हैं, वहां से क्वेश्चन उठाए गए हैं ज़्यादा से ज़्यादा, इसलिए क्वेश्चन मॉडरेट हो गए हैं। पूछा गया क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 170 किससे संबंधित है? तो किसी राज्य की विधानसभा में 500 से अधिक और 60 से कम सदस्य नहीं हो सकते। कौन से सदस्य? विधानसभा के सदस्य। ये आर्टिकल 170 में दोस्तों वर्णन किया गया है। तो जो लोग इस पर अपना आंसर टिक किए होंगे उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन ये भी रिपीटेड आया हो दोस्तों, एक बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। हर्षवर्धन को पुलकेशिन द्वितीय ने हराया था, किस वंश का शासक था? अब दोनों देख लीजिए, पुलकेशिन द्वितीय जो कि पूछा गया या चालुक्य वंश का शासन शासक था, और हर्षवर्धन जो थे दोस्तों ये पुष्यभूति वंश के शासन थे शासक थे। दोनों ध्यान रखेंगे, आगे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों जनरल साइंस से जो कि आज पूछा गया, गैल्वेनीकरण किस बैक्टीरिया से होता है? तो क्लोस्ट्रीडियम परफ्रिंगस, परफ्रिंगस, ये आपका करेक्ट आंसर बनेगा। जो लोग इस ऑप्शन पे अपना आंसर टिक किए हैं उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। तो ये थे दोस्तों आज के फर्स्ट व सेकंड शिफ्ट के प्रश्न जो कि पूछे गए, हम लोगों ने इनको सॉल्व करने का प्रयास किया। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें व चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.